Big Boss OTT Season 3 आच चुका है and I know I know अप लोग देखना चाहते थे मिरको वहाँ पे but मैं अपने आपको नहीं देखना चाहता था वहाँ पे इसलिए इस साल नो Yes, it's that time of the year एक तो बहुत दिन हो गए dedicated roast वीडियो नहीं बनाया Yes, इस साल भी इतना milk करूँगा इतना milk करूँगा कि फिर मेरे को stage पर बुला लेंगे आज इधर भी आके milk कर ले and इस साल भी Big Boss ने भर भर के भर भर के influencers को डाला है यार I'm sorry मेरे को बहुत अजीब लग रहा है guys इस साल भी यूटूबर्स और influencers को भर भर के डाला है Big Boss कम fanfest ज़्यादा लग रहा है इसमें मेरे को कभी नहीं बुलाते But पहले contestant कोई है Arman Malik Yes, इंस्टा पे अगर आपको नहीं पता तो एक से यदा लोग के साथ आप collab feature डाल सकते हो तीन लोग भी collab कर सकते है एक post पे Yes, वो Arman Malik के लिए आया है Arman Malik को देखके लगता है हमेशा साथ में background dancers लेके गुमते Yes, इसको नहीं पता Arman Malik इसलिए famous है क्योंकि उनकी दो बीविया है हम पहले भी roast कर चुके है And वो pranks भी करते है लेकिन अभी तक का उनका सबसे बड़ा prank यही था क्योंनों ने Big Boss को convince कर दिया कि वो उनकी TRP बढ़ाएंगे Generally Big Boss में क्या couple अपल जाते है जिस पेसे एक eliminate हो गया तो दूसरा अकेला feel करता है फिर वो किसी और पे line मरता है इधर तो टेंशन ही निये दो बीविया जा रही है बीविया इसको बाहर नहीं होने देंगी मालूपड़ा अर्मान पहले eliminate हो गया दोनों बिचारी बाहर आई कि एक तीसरी wait कर रही है Yes जनरली देगो Big Boss में bad bad share होता है बट इस साल घर में पती share होगा अर्मान भाई बाहर किसी को तो छोड़ के आते फैमली से मिलने वाला एपिसोड होगा तब कोन आएगा सब तो अंदर ही है मैं भी तोना आत हूँ उझे भी एक निवाला खिला होगी अब आप सोच रहे हैं कि मैं अर्मान मलिक को इतना क्यों रोश करता हूँ इस इनों ने जेल जाने के बाद बिग बॉस में आने वाली प्रथा जारी रखी एंड यह बिग बॉस के घर में अकेली आई है यहां पर पती को लेके नहीं आई है क्या इधर कैमरा पकड़ने और माइक लगाने के लिए क्रू वाले होते हैं पती को मेरे ख्याल से इसले भी नहीं लिया क्योंकि अंडर दे टेबल बाकी आजू-बजू के कंटेश्टेंट्स को हटाना पती को तो अच्छे से आता है और दूसरे कंटेश्टेंट्स को एक टैप से फाइदा है कि टेस्ट और हाइजीन के साथ फ्री में वड़ापाव मिलेंगे घर के अंदर लेकिन कोई भी घर में कीचन का सामान और खाल सकर बेसं बेसं बरबाद नहीं करना वरना शुरू हो जाएगी येस दीदी वड़ापाव दीदी ने थेले से फाइनली अपग्रेड किया था रिसेंटली अभी एक प्रॉपर दुकान खोली थी उन्होंने ये विक्टिम कार्ड है जिसे आज कल सभी लोग अपनी जिम में रखते है ज़रूरी है पर चंदरिकाजी आपसे यही उमीड है कोई भी आपके खिलाफ कोई ओपीनियन दे तो सेहन कर लो वरना वीकेंड के वार पर अनिल जी को दल्ला बोल दिया तो हो गया फिर देखके पड़ता है कि sun protection चाहिए naturally glowing skin चाहिए और कोई ऐसा product ढून रहा था जो दोनों चीज़े एक ही चीज में दे सके और तब ही मिला से बचाता है and dewy glass skin glow देता है and niacinamide जो की dark spots reduce करता है and even skin tone देता है आप देख सकते हो sunscreen लगाने से पहले और बाद में कितना अच्छा फरक है इतना ही मामारत की और भी sunscreens है जो sun protection के साथ और भी benefits देती है जैसे beetroot hydraful sunscreen जो की sun protection से बचाती है और hydrate करती है skin को vitamin C daily glow sunscreen for sun protection and radiant glow upton detan sunscreen जो sun protection plus skin detan करता है ultralight indian sunscreen lightweight skin soothing with sun protection and hydragil indian sunscreen जो की non sticky sunscreen तो है बट इसमें goodness of aloe vera भी है and raspberry and जो आपको पता है मामारत listens to you तो आप product use करो है अपना feedback उनके साथ share करो recently उन्होंने अपना onion hair shampoo जो है वो improve किया based on your suggestions and research and better quality से हमेशा ये products अपने improve करते है जिस आपको परता है मामारत amazon flip card naika पे तो available है लेकिन अभी आपके nearby store जो ही मिलेगा तो कहीं भी product दीखे है तो में को नीचे comment से बताओ अगला कोड़ तो है थगेश 2024 जिससे आपको एक्षा 20% off मिलेगा जो कि वैलेड़ मामा.in और उसके app पे देखो ये फेक लफडे करने वाले ना सुधरेंगे ही नी कभी शराम आना चाहिए रैप सीन के चरेंटली उतरा फ्लो अगेरा आ नी रहे उनका अगले बाइड़ा उसमें डाला हूडी थोड़ा बहुत मूडी में बहुत में लगा मैं तो अब क्या करूंगा क्यूटी बोले लड़किया बट आई जनूरी ओप ने तो बुलेट तो वापीस आई जाएगी अपने वाई है जो कि यस तीम तीगाडा का पर्ट है ने अर्मान मलिक की बीवी नहीं है यस मैं बात कर रहा हूँ उस टिक टॉकर के बारे में जिनका करियर टिक टॉक के साथ डिलिट नहीं हुआ विशाल पंडे विशाल पंडे और हम रीसेंटली सीम साब से मिलने गए थ फैशन, डान्स, कॉमेडी, लाइफस्टाइल, हर चीज खराब कर चुके है विशाल भाई का यूटूब चैनल भी प्रैंक से भरा हुआ है यस वो फणी होने का डेर करते लेकिन लोगों को प्रैंक लगता है यह अपने तीन तीगडा वाले साथियों को साथ में लेकि नही यह जैसा मैंने बोला हम सीएम से मिलने गए तो वहाँ पर इन्होंने सीएम सर के साथ वीडियो बनाया जिसमें उन्होंने टूरिजम प्रमोट किया जाकि इनके कॉंटेंट से दूर भागने का जगा मिले अगले है बिग बॉस में नीरज गोयाथ अर्मान भाई रिसेंटली चैलेंज कर रहे थे UK07 राइडर को बॉक्सिंग मैच के लिए UK07 तो नहीं मिले लेकिन उनको ट्रेन करने वाला नीरज गोयाथ है इस नीरज भाई ने हमेशा ट्राइ किया है कि वो इंडिया में बॉक्सिंग प्रमोट करें अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के साथ मैं को लगते है नीरज भाई ऐसे रेर कंटेस्टेंट होंगे जिनका खुद का घर बिग बॉस के घर से बढ़ा है और करियर बाकी कंटेस्टेंट से नीरज भाई ने मुक्का बाज और तूफान जैसी मूवीज में भी काम किया है मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि नीरज भाई अगर स्क्रिप्टेड फाइट करते हुए मिले तो आपको हैरानियत ना हो नीरज भाई बाकी तो हमारा सपोर्ट है आपको बस हाथ नहीं चलाना बिग बॉस के घर में ठीक है जुबान जुबान वो तो आपको पता ही है नेक्स कंटेस्टेंट है मनीशारानी आई मीन वन अभी मनीशारानी शीवानी जो कि डेली व्लॉगर है पता नहीं सर्वाई कैसे कर पाएगी यहां तो फैमिली वो एक्स्पाइट भी कर पाएगी इन्होंने बेसिकली आते ही रोने की एक्टिंग उवर एक्टिंग अगले साल से मेरे को लग रहे है बिग बॉस वाले ना कैमरा नहीं लगाएंगे 30-40 व्लॉगर छोड़ देंगे घर में जाओ 24 गंटे में 30 गंटे का कॉंटेंट निकाल लेंगे एक तो शिवानी को देखके ऐसा रखता है अगर राजा व्लॉग्स फीमेल होता न वही देखो clickbait thumbnails वही privacy का मजाग इनके vlogs में एक चीज़ इंट्रेस्टिंग है टाइम भी दिखाना हो या आईफोन का स्क्रीन दिखाती है लेकिन रोना हर दूसरे व्लॉग में इनसे तो हम उमीद करी सकते हैं के fans को manipulate करके hashtag चलाए शिवानी ने आते ही victim card खेला sympathy gain की वड़ापा वाली से compete करके देखो अभी बोल के ले रहा हूं में दीरे दीरे सब पर बोलना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि इनका fan pages बन जाएगा तो क्या है अभी बोल के लेता हूं में बाद में शिवानीयास वगेरा कुछ ऐसे सब बन जाएगा तो बाद में आते हो comment में तो अभी बोल के ले रहा हूं नेक्स्ट है सना मकबूल येस अगर बिग बोस में एकात सना ना हो हर सीजन में तो बिग बोस को मजा ही नहीं आता है और एक सना तो चलती ही नहीं बिग बोस को बट ये एकदम सोबो साउथ डेली वाली लड़की होने का प्रेटेंड कर रही है पर इनका एकसेंट जो है थोड़ा अंग्रेजों की तरफ जा रहा है और इनका हेट शिवानी की तरफ इनको देखके ऐसा लगा मेरे को बता नहीं अचानक से और नेक्स कंटेस्टेंट वेरी शौकिंग कंटेस्टेंट रन्वीर शोरे येस ओनली गाई जिन्हों करियर में सबसे आदा उखाड़ा इन लोगों में से रन्वीर शोरे ने आते ही कहा कि मैं यहां पर आया ही हूँ इमेज डिस्ट्रॉई करने सही रस्ता एकदम सही रस्ता चुना है अगर ठीक से नहीं हो पाई तो लफड़ा सेंट्रल में आना उदर कर देंगे ब्रन्वीर भाई ने भी क्लियरली बोल दिया कि यहां आया हूँ क्यूंकि काम नहीं था अरे बिग बॉस का घर है कि ओल्डेज हों बॉलिवूड का इसलिए साजित खन भी आ गया था इस उन्होंने आते ही बोला कि घर में फोन नहीं है तो हाथों की लखी रहे देखकर टाइम पास करना पड़ेगा सर वो ठीक होती तो यहां थोड़ी आते अरे तु जहां बोले उस नर्क में आऊंगा देखो आगे गर में कभी गया ना तो से यही क्लिफ निकलेगी एक तो बिचारे इतने बड़े अक्टर आये उनको अंदर पूझा जा रहे आप कौन हो अब क्या करते हो यही चीज लास्ट टेम पूझा बट के साथ करते हो चल जाता उनको तो मैश बट भी बूल गए पर रनवीर शोर यार कितने बड़े-बड़े वेब सीरीज में काम किया है उन्होंने टाइगर सेक्रेड गेम सिंगिस किंग और मेरा फेवरेट जिस्म बिचारे आके यहां पहले ही दिन बेढ के लिए लड़े है ऐसा डाउन फॉल ना दिखाए कोई अगले है साई केतन राओ साई केतन राओ साई केतन राओ एक टीवी अक्टर मेहंदी है रचने वाली चाशनी भिष्णी ऐसे सब सीरियल में आये यह सब मुझे नहीं पता तो उन्होंने खुद से ही बताया जैसे इन्होंने यह भी बताया कि एंजीनियर और एंबी है अगर अक्टर होने के बावजुद आपको इस सब बताना पड़ रहा है तो आप सही जगाए हो देखो यह आते ही बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया रिलेट विलेट कर रहा हूँ जब तक इन्होंने खुद को ग्रीन फ्लैग ना बुला अगर कोई लड़का अपने अपने को ग्रीन फ्लैग बुला रहे तो सबसे बड़ा रेड फ्लैग है इस पर तो एक वीडियो भ को रोश्ट करनेगा फिर सुतना थोड़ो यार यूट्यूब बाले भी कौन सा अपने साथ है अपने साथ एक ही होता है ओडियंस फिर जैसा मैं बोला एक सना से शांती नहीं मिलती तो एक और है सना सुल्तान खान पहले मेरे को लगा वह पंजाब के शशांग सिंग जैसे से एक और सना को ले लिया सना इस सीजन की सबसे बड़े ट्विस्ट है और का ट्विस्ट होना बनता भी है सना की स्पेशालिटी ये दिखाई गई कि उनको उर्दू आती उनका लेजा वेजा सब बोलते है वो सब सही है परफामस दी बिलकुल नजागत के आपने चार चान लगा दिये हैं मैं बहुत लोगों से मिल रहा था मगर थोड़ा सा भी क्या नजाक ते क्या अदा है वो तो जाकिर खान का भी सही है लेकिन वो लड़की नहीं है न प्रॉबलम यह है ऐसे में बड़ा सक्त लोड़ना हूं साना ने अनिल भाई को भी शेयर सुना अनिल से रिपोस्ट किया होगा अपने एफवी पेज पर फिर है इसमें पॉलो मी पॉलो दास जिनको सबसे पहले मैं आल्ट बाला जी पर देखा था रिसर्च पर पोज़स से में गया था वह अप पर सची एडिटर काट दे नहीं यह एकसेप्टबल नहीं है इनोंने भी नागी से तो उनको फिश खाने की बहुत आदत है इनका बस चले स्विमिंग पूल में पापलेट भी प्लेट छोड़ दे इनको आठ घंटे की नीद भी पूरी करनी है दीदी तो रिजोर्ट में आई है और इनके बारे में सिवेग बाद अच्छी लगी यही एक है जिन्होंने नेजी को चुक कराई अगले है दीपक चौरासिया जो की इंफ्लूएंसर हेटर है क्योंकि उनको 90-120 सेकेंड की रिल्स में मजा नहीं आता बोला इन्होंने और क्या रिपोर्टर की तरह मुझे ड्रग दो ड्रग दो चिला नहीं पाते दीपक जी के पैरों में जो की चोट लगी है जैसे ही वो पर के अंदर गोसे हमारे इंफ्लूएंसर्स ही आए उनको हेल्प करने तीवी वाले तो आई नहीं वो क्या शो हो या इंसान उपर उटने के लिए आजकल सबको इंफ्लूएंसर्स काई सहारा लेना पड़ रहा है इस दीपक चौरासिया एक बाद ट्विटर पे ट्रेंड ह होई थे क्यों को लग रहा तो दारूपी के रिपोटिंग कर रहे थे घर में भी फुल गुटका बीटका खार है बिग बॉस वाले को हमेशा एक आदमी चाही होता है जिसकी शराब नहीं छुटती लेट सी दीपक जी का स्टिंग ऑपरेशन काम आएगा बिग बिग बॉस क खतवानी की जिनको नहीं पता ये कौन है मुझे भी नहीं पता तो जिनको पता है वो बता दिन ये टारट कार्ट रीडर है ये फ्यूचर बगेरा बताती है उतने ही कॉन्फिडेंस से जितना दीपक चौरास याने एग्जिट पोल्स बताए थे ये सिमी ग्रेवाल के शोव में टारट रीडिंग फ्यूचर बताने का काम करती थी बहुत लोगों को याद नी होगा जो लोगों को याद नी रहते उनको ही तो बुलाते बिग बॉस ये बेसिकली प्रिडिक करती थी किसकी शादी होगी किसका हस्बेंट भाग जाएगा मेरा भी एक्टिंग करियर ऐसा होता नाम के आगे एक्ट्रेस लगाने से पहले बेरोजगार लगा देता इनके प्रेडिक्शन भी बहुत एक्क्यूरेट होते सेम वेधर फोरकास जैसे हर सीजन एक भविश्यवाने वाला रहता ही है मैं इनके बारे में एक प्रेडिक्शन करता हूँ यह पक्का सीजन की विनर हो गई अगर बीच सीजन में अरवान मलिक का ब्रेक अप हो जाए तीसरी को लेके भाग जाए काटारिया और विशाल एक दूसरे का खून कर दे नीरच का फाइनली जेक पॉल गयाथ बॉक्सिंग मैच हो जाए और शो के बीच में बड आपको क्या लगता है अपका फेवरीट कंटेस्टन कौन है नीचे कमेट से बताओ और विडियो पर से लाइक करो चाहल पीडियो तो डू सब्सक्राइब और डोंट फगेट तो चेक आउट मामा अर्थ लिंक डिस्क्रिप्शन में और में को इंसाग्राम पर फॉलो कर दो ठीक है इस पर दो मिलियन करने का रहता है फाइनली पिसला लफडा सेंट्रल का एपिसोड नहीं देगा तो यहां पर टैप करके देख लो मिलते नेक्स युडियो में पीसा